हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है round off each of the following number to nearest ten. हमें इसको नियरेस्ट करना टेन भाई एट्टी सेवन। अब एट्टी सेवन हमारे किसके नियरेस्ट होगा, ये एट्टी का होगा या नाइन्टी का होगा? सबसे पहले तो नियरेस्ट टेन की बात कर रहा, तो नियरेस्ट टेन का मतलब है कि एट्टी सेवन किस टेन के बीच आता है, एट्टी और नाइन्टी के बीच। भाई एट्टी सेवन किसके, एट्टी सेवन किसके बीच आएगा, एट्टी और नाइन्टी के बीच आएगा। अब हमें देखना, अगर इसका मिड पॉइंट हम देखेंगे तो कितना होगा भाई, एट्टी फाइव होगा। अब हमें देखना, अगर हमारा एट्टी से लेके एट्टी फोर तक नंबर है, कहाँ तक, एट्टी से लेके एट्टी फोर तक, तो ये नियरेस्ट हो जाता है एट्टी, ये पीछे आ जाता है एट्टी। लेकिन जैसे हम एट्टी फाइव पूछते हैं, हमारा नंबर नियरेस्ट कहाँ चला जाता है, नाइन्टी। भाई जैसे एट्टी फाइव हो जाएगा वो कहाँ चला जाएगा, नाइन्टी चला जाएगा। अब यहाँ तो एट्टी सेवन है, एट्टी सेवन समथिंग यहाँ होगा, एट्टी सिक्स यहाँ पे होगा, तो एट्टी सेवन भाई एट्टी फाइव से ऊपर जा रहा तो ये नियरेस्ट कहाँ हो जाएगा, ये नाइन्टी हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा नियरेस्ट नाइन्टी। आपको एट्टी से लेके एट्टी फोर तक, मतलब दो, जिन दो नंबर के बीच हम निकाल रहे हैं, हमें देखना एट्टी फोर तक अगर हो, मिड पॉइंट से पहले हो, तो ये नियरेस्ट नीचे आ जाता है, वापस आ जाता है। लेकिन जैसे हमारा मिड पॉइंट चला जाए वो आगे चला जाता है। जैसे हमारा फिफ्टी फोर है भाई, फिफ्टी फोर किस टेन के बीच आएगा, फिफ्टी और सिक्सटी के बीच आएगा। इसका मिड पॉइंट अगर हम देखेंगे तो फिफ्टी फाइव है भाई। अगर हम फिफ्टी फाइव तक पहुंच जाएंगे तो ये नियरेस्ट कहाँ जाएगा, सिक्सटी। लेकिन ये तो फिफ्टी फोर है, इधर ही है फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर का नियरेस्ट कहाँ जाता है, फिफ्टी आ जाता है। कितना आ जाता है, फिफ्टी। एट हंड्रेड एट्टी फोर, तो हमें हंड्रेड से मतलब नहीं, हमें नियरेस्ट टेन देखना, वंस और टेंस। एट्टी फोर, एट्टी फोर अगेन भाई एट्टी और किसके बीच है, नाइन्टी के बीच है। इसका मिड पॉइंट देखेंगे तो कितना हो जाएगा, एट्टी फाइव होगा। भाई एट्टी फोर तो यहाँ है, मिड पॉइंट से पहले है तो ये नियरेस्ट एट्टी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये नियरेस्ट एट्टी हो जाएगा। ओके, नाइन हंड्रेड सिक्सटी फोर है, तो हंड्रेड से हमें कोई मतलब नहीं, हमें नियरेस्ट टेन देखना, वंस और टेंस। अब सिक्सटी फोर देखो, सिक्सटी और किसके बीच है, सेवेंटी के बीच है। अगर मिड पॉइंट देखेंगे तो सिक्सटी फाइव होगा भाई। अब सिक्सटी फोर तो समथिंग इधर होगा, सिक्सटी फोर यहाँ होगा भाई। सिक्स, जब तक हम मिड पॉइंट में ना पहुंचे हम पीछे आते हैं, तो सिक्सटी फोर तक कहाँ जाएंगे, नियरेस्ट सिक्सटी हो जाएगा ये नियरेस्ट सिक्सटी। जैसे हम मिड पॉइंट तक जाएंगे हम आगे बढ़ जाते हैं। ओके, देखो three thousand two hundred forty two, हमें फोर्टी टू का लिखना भाई, फोर्टी और फिफ्टी के बीच है। मिड पॉइंट देखेंगे फोर्टी फाइव, भाई फोर्टी टू तो यहीं पे होगा, तो किसके नियरेस्ट होगा, फोर्टी के नियरेस्ट होगा। ओके, ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड हमें सिक्स देखना, सिक्स कहाँ होगा भाई, वन और टेन के बीच होगा। यहाँ फाइव, फाइव से आगे चला जाएगा सिक्स, तो नियरेस्ट कहाँ जाएगा, टेन जाएगा, तो ये हमारा नियरेस्ट टेन हो जाएगा। ओके।